नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। So in a very very shocking development for Pakistan, specially for the Pakistani army, दोस्तों balochistan में जो Baloch Liberation Army है उनके द्वारा एक नया ऑपरेशन हेरॉफ लॉन्च किया गया, जिसके तहत उन्होंने क्लेम किया है कि उनके द्वारा एक सौ दो से भी ज़्यादा Pakistani Soldiers को मार दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली जो खबर है जस्ट अब से कुछ ही घंटे पहले सामने आई है, जिसमें कि उन्होंने एक सौ दो Pakistani Soldiers को तो मारा ही है और साथ में आर्मी कैंप को भी यहाँ पे कैप्चर कर लिया है। आप लोग यहाँ पे pakistan का ये प्रोविंशियल मैप देख सकते हैं, जिसमें balochistan जो कि pakistan का सबसे बड़ा प्रोविंस है एरिया के हिसाब से, वहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो समवेयर ओवर here ये लोकेशन है जहाँ पर कि बेला आर्मी कैंप देखने को मिलता है पाकिस्तानी आर्मी का, जहां पर ये अटैक देखने को मिला है। एंड अटैक होने के बाद जो Baloch Liberation Army है उन्होंने एक स्टेटमेंट भी जारी किया है। उन्होंने बताया है कि केवल और केवल इसी अटैक के अंदर हमने चालीस से भी ज़्यादा Pakistani Soldiers को मार गिराया है। ये पूरा का पूरा जो स्टेटमेंट है इसके बारे में हम चर्चा डिटेल में आगे करेंगे कि क्या-क्या एग्जैक्टली यहाँ पर बातें कही गई हैं। लेकिन द वर्स्ट पार्ट इज़ कि ये जो Baloch Liberation Army है इन्होंने पूरे balochistan में अलग-अलग हाईवेज पे, जो अलग-अलग हाईवेज पूरे इनके प्रांत में चलते हैं, उन अलग-अलग हाईवेज के ऊपर अपने खुद के चेक पॉइंट्स लगा दिए हैं, जिसके माध्यम से ये pakistan के वहाँ पर जो भी अगर किसी भी तरह से पाकिस्तानी गवर्नमेंट का कोई भी ऑफिशियल वहाँ पर किसी चेक पॉइंट पर आता है और वहाँ पर ये उनकी आईडीज़ को चेक कर लेते हैं और इनको अगर पता लग जाता है कि ये वाला जो इंसान है ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट का है, तो इसको इमीडिएटली वो वहीं पर गोली मार देते हैं। ये आप देखिए कम से कम बाईस लोगों को तो इसी तरीके से मार दिया गया है कि वहाँ पर जो Baloch Liberation Army है उन्होंने अलग-अलग हाईवेज पे ब्लॉकेड्स लगाए हुए हैं, वहाँ से लोगों को निकालते हैं, बसेस को रोकते हैं, ट्रक्स को रोकते हैं, उसमें से लोगों को चुन चुन के निकालते हैं एंड then उनको यहाँ पर मार गिराना शुरू कर देते हैं। ये वाला जो दूसरा इंसिडेंट है जिसमें कहा जा रहा है कि कम से कम बाईस लोगों को मारा गया है, ये दोस्तों balochistan की एक और यहाँ पर जगह है जिसका नाम है कलात, जहाँ पर डायरेक्टली बसेस और ट्रक्स को रोका गया, लोगों की आईडीज़ को चेक किया गया एंड बिना कोई सफाई दिए हुए डायरेक्टली उनको शूट कर दिया गया है। बात करेंगे इन सभी डेवलपमेंट्स के बारे में, स्पेशली बात करेंगे इस स्टेटमेंट के बारे में जो कि यहाँ पर Baloch Liberation Army के द्वारा दिया गया है। क्या है ये मजीद ब्रिगेड, इसको भी समझने का प्रयास करेंगे एंड इस पूरी चीज़ का क्या इम्पैक्ट हो रहा है pakistan & China के ऊपर, उसको भी समझने का प्रयास करेंगे, बिकॉज यहीं पर दोस्तों देखने को मिलता है हमें pakistan का gwadar पोर्ट, जिसमें china के द्वारा बहुत ही मोटी इन्वेस्टमेंट करी हुई है। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। इन सभी ऑफलाइन सेंटर्स में दोस्तों जीएस कोर्सेज के साथ साथ CSAT, essay writing classes, current affairs coverage, test series जैसी सारी सेवाएं आपके लिए अवेलेबल करवाई गई हैं। कोई भी डाउट है, मेंटरशिप की आवश्यकता है तो आप लोग हमारे सेंटर्स को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। फ्री स्टडी मटेरियल प्राप्त करने के लिए आप लोग हमारी Unacademy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। All right, so directly coming to the point, Balochistan Liberation Army के द्वारा एक ऑपरेशन हेरॉफ को लॉन्च किया गया, जिसमें कि इनका टारगेट यही था कि हमें एक आर्मी कैंप को कैप्चर करना है एंड हमें जो balochistan में जितने भी हाईवेज हैं उनको यहाँ पर ब्लॉक करना है। एंड केवल छः घंटे के अंदर अंदर जैसे ही इन्होंने इस ऑपरेशन को लॉन्च किया, इन्होंने यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम करी कि हमने एक सौ दो से भी ज़्यादा Pakistani Soldiers को मार गिरा दिया है। आप लोग अगेन यहाँ पे देख सकते हैं, this is the exact location जहाँ पर दोस्तों पाकिस्तानी आर्मी का बेला आर्मी कैंप है जो कि सिचुएटेड है, जिसके ऊपर पहले Balochistan Liberation Army के द्वारा हमला बोला गया। उसके बाद यहाँ पर जो भी पाकिस्तानी आर्मी के सोल्जर्स थे उनको यहाँ पर मारा गया। ये जो टोटल नंबर ऑफ सोल्जर्स जो कि बेला आर्मी कैंप में देखने को मिलते थे, this was around forty जो कि यहाँ पे डायरेक्टली मार दिए गए हैं। नाउ इसके बाद इन्होंने ये भी बताया कि ये वाला जो अटैक यहाँ पर जो बेला आर्मी कैंप के ऊपर अटैक हुआ था, ये कैरी आउट किया गया था Balochistan Liberation Army की मजीद ब्रिगेड के द्वारा। मजीद ब्रिगेड ने जैसे ही ये वाला ऑपरेशन को अंजाम दिया, जिसमें इन्होंने बताया कि इन्होंने आर्मी कैंप को कैप्चर किया एंड आसपास की जो भी मिलिट्री कॉन्वॉयज थी उसको भी इन्होंने ब्लॉक किया। इमीडिएटली मजीद ब्रिगेड के द्वारा वहां पर आप देखिए जो Balochistan Liberation Army के स्पोक्स पर्सन है जियांद बलूच, इनके द्वारा ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट जारी किया गया है। स्टेटमेंट में क्या-क्या बातें कही गई हैं, it is very very surprising. इन्होंने कहा कि under the Baloch Liberation Army हमारा जो फिदाइन ऑपरेशन हुआ था, फिदाइन मतलब कि गेरिला ऑपरेशन जो हुआ था, उसके तहत हमने बेला कैंप को कैप्चर कर लिया है, लोगों को मार दिया है, सोल्जर्स को मार दिया है और हमने यहाँ पर दो एक्सप्लोजिव लेडन व्हीकल्स थे उसका यहाँ पर इंतज़ाम किया था, उसके माध्यम से हमने इस पूरी की पूरी चीज़ को बेसिकली अंजाम दिया है। लेकिन इन्होंने साथ में ये भी अनाउंस किया कि अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि अब हम लोग जो बाकी के हाईवेज़ हैं balochistan में उनको सीज़ करने वाले हैं। एंड इन्होंने बताया कि बहुत सारे हाईवेज़ को सीज़ ऑलरेडी किया जा चुका है, जहां पर हमने कुल मिला के बासठ पर्सोनल्स को मार दिया है एंड इसीलिए जो टोटल आंकड़ा हमारा हो चुका है दैट इज 62 प्लस 40, यानी कि हम लोग 102 पाकिस्तानी आर्मी के अधिकारियों को ऑलरेडी मार चुके हैं। जो लोग मजीद ब्रिगेड के बारे में नहीं जानते, ब्रीफली आपको बता दूं दोस्तों, balochistan में बहुत सारी ऐसे छोटे-छोटे ग्रुप्स बने हुए हैं जो कि balochistan की इंडिपेंडेंस के लिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट, पाकिस्तानी आर्मी के साथ भिड़ते रहते हैं। उसमें जो सबसे बड़ा सेपरेटिस्ट ग्रुप है that is called as the Balochistan Liberation Army and उसी Balochistán लिबरेशन आर्मी का जो एक तरीके से डेडिकेटेड सुसाइड स्क्वाड है जिसको कहा जाता है मजीद ब्रिगेड, जो कि सन 2011 से एक्टिव है। और ये दो भाई थे जिनका नाम था मजीद लैंगोव सीनियर, मजीद लैंगोव जूनियर, उनके नाम पे ये मजीद ब्रिगेड को बनाया गया था। एंड ये वही वाला मजीद ब्रिगेड है जिसने 2018 में कराची में जो चाइनीज़ कॉन्सुलेट है उस पर अटैक किया था, gwadar में जो होटल पे अटैक हुआ था आपको याद होगा 2019 में, वो भी इन्होंने करवाया था। एंड जो पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज पे अटैक हुआ था 2020 में कराची में, वो भी इसी मजीद ब्रिगेड के द्वारा कैरी आउट किया गया था। लाइक आई टोल्ड यू, इन्होंने बहुत सारे हाईवेज़ को ब्लॉक करना शुरू कर दिया है। वहाँ पर भी इनके प्रॉपर यूनिट्स बने हुए हैं, ऐसे अनऑर्गेनाइज्ड तरीके से काम नहीं करते हैं क्योंकि ये कोई नई मूवमेंट नहीं है। पिछले 50-60 सालों से Balochistán Liberation Army बहुत मजबूत हो चुकी है एंड इनके द्वारा जो फतह स्क्वाड है, स्पेशल टैक्टिकल ऑपरेशन स्क्वाड है, इन सभी ने बेसिकली अलग अलग हाईवेज़ को यहाँ पे कैप्चर कर लिया है। वो भी इन्होंने बताया है कि कौन से कौन से हाईवेज़ को इन्होंने कैप्चर किया है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, but yes they have captured a lot of highways जहां पर ये मिलिट्री को तो आने नहीं दे रहे। और अगर कोई मिलिट्री का पर्सोनल किसी आम बस या ट्रक में बैठकर आता है जो कि सिविलियन क्लोथ्स में होता है, उनकी ये आईडी कार्ड चेक करते हैं और उनको बाहर निकालते हैं और सीधा पॉइंट ब्लैंक पे उनको मार देते हैं। और इसी के चलते जो 62 इन्होंने पर्सोनल है वो इस तरीके से ही यहाँ पर मारे हैं। इस पूरी चीज़ का इम्पैक्ट क्या हुआ है, जस्ट आज से 2-3 दिन पहले खबर सामने आई थी, पा-, pakistan जो है वो अपना एक 250 मिलियन डॉलर का एयरपोर्ट था जिसको china की मदद से बनाया गया था। ये वही एयरपोर्ट है जो कि gwadar के बिल्कुल नज़दीक में देखने को मिलता था, वो वाले एयरपोर्ट की इनॉग्रेशन होने वाली थी और pakistan के पीएम शहबाज शरीफ इनॉग्रेशन के लिए इस पर्टिकुलर एरिया में आने वाले थे, लेकिन उन्होंने अपनी इस विजिट को पोस्टपोन कर दिया। अगली डेट क्या है वो भी नहीं बताई क्योंकि सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी और अब और ज़्यादा बिगड़ चुकी है, तो हालात जो हैं वो balochistan में और भी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। ये वाला जो एयरपोर्ट था बाय द वे, ये केवल gwadar पोर्ट से 45-50 किलोमीटर की दूरी पे था, 4300 एकर्स में बना हुआ एयरपोर्ट था। कहा जाता था कि ये pakistan का सबसे लार्जेस्ट एयरपोर्ट होगा बाय साइज़, जो कि इस्लामाबाद के एयरपोर्ट से भी बड़ा होगा और ये ए थ्री एट्टी एयरबस जैसे एयरक्राफ्ट्स को भी अकोमोडेट करने में सक्षम हो पाएगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये वाले एयरपोर्ट का इनॉग्रेशन हो ही नहीं पाया है। And because of all these things, आप सभी जानते हैं कि जो pakistan का gwadar पोर्ट है वो तो ऑलरेडी काफ़ी मुश्किलों से जूझ रहा है। 40-50 बिलियन डॉलर के आसपास खर्चा ऑलरेडी china कर चुकी है, लेकिन अभी तक इतने सालों के बाद भी gwadar पोर्ट को कहा जाता है this is one of the emptiest port in the world. इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर दिया है लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं हो पा रहा है because of the Balochistan Liberation Army, जो कि टाइम टू टाइम यहाँ पे अटैक्स करती रहती है। और इसी वजह से because ये सब हो रहा है तो pakistan को तो झटका लगा ही है, लेकिन साथ ही में china को भी एक बहुत बड़ा यहाँ पर झटका लग चुका है। देखते हैं क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। आप लोग जो भी सोचते हैं डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned.